जब भी कभी आपको लगे कि आपके शरीर की इम्म्यूनिटी कम हो चली है और आप जल्दी जल्दी बीमार पढ़ने लगे हैं यानि छोटे छोटे इंफैक्शन्स आपको आसानी से लग जाते हैं तो ध्यान दे शायद आपने अपने घर के नौर्थ सोन से कोई खिलवार किया है जी हाँ क्योंकि जिस तरह वैदिक एस्ट्रोलजी के अनुसार कुंडली का छटा घर इम्म्यूनिटी के लिए जिम्मेदार होता है उसी तरह उसका कारग्र है बुद्ध और उससे नियंत्रित होने वाला वास्तु शासर का प्रमुक सोन है नौर्थ कुंडली में ये भाव दूशित या भवन का ये भाग दूशित हो तो असार लगभग एक जैसा ही रहेगा अगर आपके घर का उत्तरी भाग यानि नौर्थ सोन वास्तु दूश से ग्रस्त है और आपकी इम्म्यूनिटी कमजोर हो गई है तो किसी वास्तु शासरी की मदद लें तुरंत उपाई के लिए अपने घर्थ के नौर्ट सोन में साथ दिन तक एक किलो साबत मूंगी हरी दाल को हरे रंग के कपड़े में लपेट कर रखें साथ दिन पूरे हो जाने पर आठवे दिन उसे उठा कर किसी नीचे दर्जे के कर्मचारी को दान कर दें उत्तर दिशा की ओर चेहरा करते हुए प्राणायाम करें तामबे या चांदी के बरतन में पीने का पानी भर कर अपने घर के नौर्टीस में रखें और उसी का सेवन करें उसके खाली होने पर उसे रीफिल करते रहें नौर्ट से लेकर नौर्टीस जोन तक की सभी खिड़कियां खुली रखें भूल कर भी अपने स्वीपर या सफाई कर्मचारी से दुर्व्यवार न करें याद रहे सफाई कर्मचारियों से किया गया दुब्यवार आपकी immunity से सीधे सीधे connected है हर संक्रांती पर पुराने कपड़े सफाई कर्मचारियों को देना भी इसका एक अच्छा उपा है शास्त्रों के अनुसार आपके ननेहाल से आपके संबंद जितने मधुरोंगे उतनी ही अच्छी आपके community होगी आपके नाना नानी आपके मामा मौसी से आपके संबंद अगर मधुर है तो आपके ग्रहन अक्षत्र ही आपको बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करते हैं खुश रहें स्वस्त रहें और हमसे जुड़े रहें कुछ और नई टिप्स लेकर आपकी मधनता इंचवी शर्मा कल फिर उपस्तित होगी तब तक आज के अनंद की जाए